हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा, जो नए नए होंगे vocab सीख रहे होंगे, उन्हें भी चीज़ें बड़ी आसानी से आ जाएगी, क्लियर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हम नया टेक्निक इसमें यूज करते हैं Mnemonics का, ठीक है। और Mnemonics के साथ साथ हम पिक्चर टेक्निक का भी यूज करते हैं। और बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जैसे ईडियम एंड फ्रेजेज होंगे, वन वर्ड होंगे, उनको मैं रिलेट करवा देता हूँ किसी भी स्टोरी या इंसिडेंट के फॉर्म से, ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा लंबे समय तक याद रहे। पिक्चर देख के तो याद रखोगे ही, साथ ही साथ आपको स्टोरी फॉर्म में बताऊंगा कि कैसे इसका ओरिजिन हुआ, कहाँ से आया, क्यों इसके सिनोनिम्स ये होंगे, तो आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहेगी। तो इसका फ़ायदा कहाँ मिलेगा आपको? तो इसका फ़ायदा डायरेक्टली आपको exam में मिलेंगे। अपकमिंग exam में जब आप exam देने जाओगे तो आपको डायरेक्ट वो क्वेश्चन स्ट्राइक कर जाएगा कि सर ने इस मेथड से ऐसे बताया था, ठीक है, तो आप आसानी से आंसर कर पाओगे। जैसा कि अभी आपको पता है कि हमारी 40 क्लासेज हो चुकी है सक्सेसफुली कनेक्ट, अब बोल सकता हूँ 40 एपिसोड, जिसमें हमने काफ़ी चीज़ें कर ली हैं। और 40 एपिसोड में हमने 40 जो पेपर थे प्रीवियस ईयर cgl के जो भी हुए थे exam, उसको कवर अप कर लिया। तो आज से मैं 2023 के cgl के जो exam हुए थे 14 जुलाई से, उनकी बात करूंगा। और आप देखोगे कि कैसे मैंने जो क्लासेस पढ़ाए हैं बीच में, ठीक है, और जो भी प्रीवियस ईयर करवाया था उसी से सारे क्वेश्चन रिलेट आपको पूछे गए। आपके लिए कस-, सारे चीज़ आसान होने वाली है, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारी क्लास डेली 5 पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे संडे मैं स्पेशल क्लास लाता हूँ जो आप कमेंट करते हो जिस भी टॉपिक पे, ठीक है। तो vocab तो हमने पढ़ लिया, इसकी प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हम प्रैक्टिस किससे करते हैं, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से करते हैं, जो भी रिसेंटली exam अभी हुए हैं उनके, ठीक है। तो लास्ट में एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन होता है जहाँ पे हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी साथ साथ डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको प्रीवियस ईयर अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ती, एक कंप्लीट क्लास है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो, english grammar भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो उसके लिए भी हमने एक चीज़ रखी है, क्लास के बीच में एक सेक्शन होता है जहाँ पे मैं english grammar के वो रूल करवाता हूँ जिससे क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं। अगर आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होगी। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे क्लास के साथ शुरू से लास्ट तक जुड़े रहें, ठीक है, और फिर कमेंट में अपना फीडबैक दें, ठीक है। चलिए बिना देरी के अपने क्लास को शुरू करते हैं। जैसा कि आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हर क्लास के लास्ट में एक होमवर्क क्वेश्चन होता है जिसको आपको आंसर करने होते हैं एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में, तभी मैं आपके कमेंट अगले दिन इंक्लूड करता हूँ, ठीक है। तो लास्ट क्लास को होमवर्क का आंसर दिया मधुलिका पाटिल ने, सही से आंसर दिया है। मैं इसको आज के क्लास में डिस्कस करूंगा, ठीक है। मैं वही रखता हूँ जो आगे क्लास में मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। इनका स्कोर भी काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग भी इनसे कुछ सीखिए, ठीक है। कमेंट में अपने आंसर कीजिए, अपने स्कोर शेयर कीजिए, ठीक है। इसमें आपका ही फायदा है, जब आप कमेंट करोगे तो आपको चीज़ें याद होती चली जाएगी। आप सर्च करोगे कहीं से भी तो आपको सर्च करना भी आएगा और आपको चीज़ें याद रहेंगी, क्लियर रहेंगी। चलिए तो आज का पहला वर्ड है हमारा कॉन्स्क्रिप्ट। कॉन्स्क्रिप्ट मतलब क्या होता है? भर्ती होने वाला, ठीक है। इसको क्या बोल सकते हैं? Draftee, call up, recruit, recruit, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। कॉन्स्क्रिप्ट मतलब क्या होता है? भर्ती होने वाला, ठीक है। जो भर्ती होने के लिए आते हैं उनको क्या बोलते हैं? कॉन्स्क्रिप्ट, ठीक है। आप इसको क्या बोलते हैं? रिक्रूट करते हैं। जब रिक्रूट करते हैं तो वहां पे क्या होते हैं? लोग आते हैं, क्यों? भर्ती होने के लिए, ठीक है। कॉल अप करते हो जब आप उसको बुलाते हो, ड्राफ्टी होते हैं, तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। देख पा रहे होंगे कैसे आर्मी के लिए क्या होता है, रिक्रूट होता है, तो क्या होता है? कॉन्स्क्रिप्ट होता है, भर्ती होने के लिए सारे लोग एक जगह आते हैं, ठीक है। Antonyms क्या हो जाएगा? वॉलेंटियर। वॉलेंटियर कौन होते हैं? जो भर्ती करते हैं, ठीक है, जो देखभाल करते हैं, देख रेख करते हैं कि कैसे भर्ती करनी है, ठीक है, उन्हीं को बोलते हैं वॉलेंटियर, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्सिक्वेंट। कॉन्सिक्वेंट मतलब क्या होता है? फलस्वरूप, ठीक है। अगर कोई भी चीज सीक्वेंस बाय सीक्वेंस जाएगी तो लास्ट में क्या होगा? एक फल मिलेगा आपको। क्या मिलेगा? रिजल्ट, रिजल्ट, इंसुइंग, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। एक और वर्ड होता है सबसिक्वेंट। सबसिक्वेंस मतलब होता है आफ्टर, ठीक है। एक के बाद एक जो हो वो सबसिक्वेंट होता है, और उस सबसिक्वेंट का जो रिजल्ट हो, लास्टली जो रिजल्ट होता है उसको बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट। मतलब क्या होता है? रिजल्ट होता है, ठीक है। फल स्वरूप जो हमारे सीक्वेंस बाय सीक्वेंस के जो फल मिलेंगे वही फल स्वरूप हो जाएगा कॉन्सिक्वेंट, ठीक है। तो इसका Antonyms क्या हो जाएगा? बिगिनिंग, स्टार्टिंग, ठीक है। कॉन्सिक्वेंट है, रिजल्ट है, तो क्या होगा? लास्ट में मिलता है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? Antonyms की बात करें तो बिगिनिंग, जो शुरुआत हो, स्टार्टिंग, ये सब क्या है इसके Antonyms. I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं कि क्या है हमारा नेक्स्ट वर्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कंजर्वेशन। कंजर्वेशन मतलब क्या होता है? संरक्षण। आप लोगों ने पढ़ा होगा कंजर्वेशन मतलब क्या होता है? संरक्षण। इसको क्या बोल सकते हैं? प्रिजर्वेशन, प्रोटेक्शन, केयर, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। जब आप कोई भी चीज को संरक्षण करोगे, ठीक है, तो उसको क्या करोगे? प्रोटेक्ट करोगे, उसकी देखभाल करोगे, केयर करोगे, ठीक है, तभी तो आप उसको संरक्षित कर पा रहे हो, उसको प्रिजर्व कर रहे हो, बहुत लंबे समय तक रखना है आपको संरक्षित करके, तो क्या करते हो आप? प्रिजर्व करते हो। जैसे अचार को देखते हो आप लोग, उसको क्या रखते हो? उसमें नमक और ऑयल रख देते हो ताकि वो लंबे समय तक क्या रहे? प्रिजर्व रहे, ठीक है। तो हमें क्या करना है? नेचर को सेव करना है, तो कंजर्वेशन ऑफ आवर नेचर, आप ऐसे याद रखना, कंजर्वेशन से नेचर, नेचर को क्या करना है? संरक्षण करना है, ठीक है। तो Antonyms क्या हो जाएंगे इसके? डिस्ट्रक्शन, नेग्लेक्ट, ठीक है। आप किसी की केयर ही नहीं कर रहे, नेग्लेक्ट कर रहे हैं, तो ये सब क्या होंगे? Antonyms होगा। आप कोई भी चीज को बिगाड़ रहे हो, डिस्ट्रक्ट कर रहे हो, तोड़ फोड़ मचा रहे हो, तो डिस्ट्रक्शन कर रहे हो, ठीक है, क्षतिग्रस्त कर रहे हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे? Antonyms हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है कंसीडरेट। कंसीडरेट मतलब क्या होता है? विचारशील, ठीक है, थॉटफुल, अटेंटिव, ठीक है, ये सब क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम का। किसी भी चीज को आप कंसीडर करते हो तो उस पर विचार विमर्श करते हो, उस पर सोचते हो कि ये चीज कैसे होगी, तो वही होता है कंसीडरेट, विचारशील, जिस पे आप विचार करते हो, जिस पे आपका क्या थॉट है, तो थॉटफुल होगा। अटेंटिव, आपका जब थॉट आता है किसी भी चीज पे, अगर आपको चीजें अच्छी लगती है तो क्या हो जाता है, आप अटेंटिव हो जाते हो उस काम को करने के लिए, ठीक है। तो कंसिडरेट के सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? थॉटफुल, अटेंटिव, ठीक है, जिनके बारे में सोचा जाना चाहिए, ठीक है, वही होता है कंसिडरेट, ठीक है, थिंग्स टू कंसीडर, जिनके बारे में सोचा जाना चाहिए। और इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो क्या हो जाएगा? इनकंसिडरेट, दूसरों का ध्यान न रखने वाला, जिन चीजों के बारे में आप नहीं सोचते हो, जिन चीजों का आप ध्यान नहीं रखते हो, वही होता है इसके एंटोनिम्स इनकंसिडरेट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कंसाइनी, ठीक है, कंसाइनी मतलब पाने वाला, ठीक है। इसके सिनोनिम ऐसे लिखो, आओ साइन करो, तो जो साइन करेगा उसी को वो चीज मिलेगी, ठीक है, तो वो क्या है? पाने वाला है, तभी तो वो साइन करने आ रहा है, ठीक है। आपका कुरियर आया तो आपको क्या बोला जाता है कि आइए साइन कीजिए, तो साइन कौन करता है? जो उसको पाता है, जिसका नाम होता है, तो क्या हो सकता है? नॉमिनी, पे, रिसिपिएंट, ठीक है, रिसिपिएंट, ये सब क्या है? इसके सिनोनिम्स है। नॉमिनी, अगर आपका नाम नॉमिनी में होगा तो आप क्या होगे? कंसाइनी होंगे, आप पाने वाले होंगे, ठीक है। अगर उसे कुछ हो जाता है या कभी कोई चीज उसके साथ एक्सीडेंट हो जाती है, अगर आपका नाम नॉमिनी में होगा बैंक में, तो आपको सारे पैसे किसको मिलते हैं? आपको मिलते हैं, और आपको क्या करने पड़ते हैं? साइन, ठीक है, तो वही हो जाएगा कंसाइनी, मतलब पाने वाला, पेई, ठीक है, जो पाता है। देख पा रहे होंगे कि कैसे ये कुरियर बॉय आया और ये गर्ल इस पे क्या कर रही है? साइन कर रही है, तो ये बोला कम साइन हेयर, ठीक है, तो जो साइन क्या उसी को मिलेगा, ठीक है, तो कौन साइनी कौन हो जाएगा? पाने वाला। तो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? डोनर, जो दे रहा है, ठीक है, देने वाला हो जाएगा इसका antonyms डोनर। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो, तो आगे बढ़ते। तो जैसा कि आपको पता है कि नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, और लास्ट क्लास में मैंने आपको यही होमवर्क दिया था, a large deep pot used both in oven and as a serving vessel, इसको क्या बोलते हैं? तो आप सभी लोगों ने सही से आंसर किया था, ठीक है। तो क्या था इसका सही आंसर? कैसेरोल। कैसेरोल क्या होता है? हांडी, एक तरह का बर्तन, ठीक है, देख पा रहे होंगे आप कैसेरोल देखा होगा, ठीक है। इसमें हम लोग क्या रखते हैं? इसमें हम लोग क्या रखते हैं? चपाती रखते हैं या कोई भी फूड आइटम होता है उसको स्टोर करते हैं, ठीक है। लार्ज डीप पॉट होता है, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं कैसेरोल, हांडी, एक तरह का बर्तन, ठीक है। आप सभी लोगों ने देखा ही होगा, घर में यूज होता है आपके, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई इससे वंचित होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है कैटालॉग, ठीक है, ये मैं आपको बहुत बार करवा रखा हूँ, ठीक है, मैंने आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाए उसमें भी करा रखा है। तो कैटालॉग मतलब क्या होता है, सूची बनाना, किसी भी चीज की सूची, a complete list of books, ठीक है। आप किसी भी किताब की या किसी भी चीज की लंबी लिस्ट बनाते हो उसी को बोलते हैं कैटालॉग, सूची, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कैटास्ट्रॉफिक, ये भी मैं आपको करवा रखा हूँ, ठीक है। क्या होता है मतलब विनाशकारी, ठीक है, इसको बोलेंगे कॉजिंग ग्रेट डैमेज और सफरिंग, ठीक है, जो बहुत ज्यादा डैमेज कर दे, ठीक है, या सफरिंग हो जाए बहुत ज्यादा डैमेज से, तो उसी को बोलते हैं कैटास्ट्रॉफिक, विनाशकारी। देख पा रहे हो कि कैसे यहाँ जंगल में आग लग गई है, तो क्या है ये बहुत ही विनाशकारी है, बहुत ही ग्रेट डैमेज हो जाएगा इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है, और लोग इसमें सफर करेंगे, वाइल्ड एनिमल सफर करेंगे, तो इसी को बोलता है कैटास्ट्रॉफिक, मतलब क्या है विनाशकारी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है कॉल्ड्रॉन। कॉल्ड्रॉन क्या होता है, हांडा या कढ़ाई, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा ऐसी हांडी या कढ़ाई देखा होगा जिसमें हम लोग खाना बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, a large deep metal pot use for cooking over open fire, ठीक है। जब हम आग में, खुली आग में बॉन फायर लगा के जब पकाते हैं तो ये क्या होता है, एक बड़ा सा गहरा सा मेटल का पॉट होता है जिसमें हम क्या बोलते हैं, खाना बनाते हैं, ठीक है, ओपन फायर में खाना बनाते हैं, उसी को बोलते हैं हंडा या कढ़ाई, ठीक है। कॉल्ड्रॉन मतलब क्या होगा, हंडा या कढ़ाई। आप फिगर से याद रखना, आप जब फिगर देखोगे तो आपको चीजें ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैवलरी। कैवलरी कौन होते हैं, घुड़सवार सेना, ठीक है। वो सेना जो कि घोड़े के पीठ पे बैठे हो और फाइट करे, उन्हीं बोलते हैं कैवलरी, ठीक है। Soldiers who fight on horse, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे पहले के जमाने में होता था कि सोल्जर किस पे जाते थे, घोड़े पे सवार होके जाते थे, फिर वहां पे तलवार से लड़ते थे, ठीक है। आपने इंडिपेंडेंस डे, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे पे परेड देखा होगा, वहां पे घुड़सवार लोग देखने को मिलते हैं, ठीक है, कैसे घोड़े पे सुसज्जित होके टैबल्यू वगैरह निकालते हैं, तो वही होता है कैवलरी, मतलब घुड़सवार सेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है हमारा ईडियम एंड फ्रेजेज के सेशन होते हैं, तो आज का जो पहला ईडियम है वो है बी गोइंग प्लेसेस, मतलब क्या है, सफल होना, ठीक है। आप मान लो कि आपका कोई ड्रीम प्लेस है, आप वहां पे जा रहे हो, मतलब क्या है, आप कुछ सफल हो गए हो गए तभी तो आप वहां जा रहे हो। तो बी गोइंग प्लेसेस का मतलब होता है टैलेंटेड एंड सक्सेसफुल, ठीक है। अगर आप में बहुत ज्यादा टैलेंटेड है और सक्सेसफुल हो तब क्या करोगे, हाई प्लेसेस पे जाओगे। जब आप कहीं फॉर्म भरोगे बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटीज वगैरह में, अगर आप क्या कर रहे हो वहां पे जाने का आपको मौका मिल रहा है, मतलब क्या आप सफल हो रहे हो, ठीक है। आपने उस फॉर्म को क्या किया, फिलअप किया और आप उसके लिए एलिजिबल थे, आपने exam क्रैक कर लिया, तो आपको वहां जाने का मौका मिल रहा है, तो क्या हो सकते हैं आप सफल होंगे, ठीक है। तो बी गोइंग प्लेसेस मतलब होगा टैलेंटेड एंड सक्सेसफुल, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे दोनों की खुशी, क्योंकि ये क्या हो गया है, सक्सेसफुल हो गया, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बी इन फोर्स, मतलब क्या है, ताकतवर, ठीक है, in strength, in great strength और नंबर, ठीक है। कोई भी चीज बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ में हो या बहुत ज्यादा नंबर में हो तो क्या होगा, बहुत ही ज्यादा ताकतवर होगा, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे कि प्लांट जो होता है उसके रूट्स देखे होंगे कि एक अगर प्लांट देख लो, ठीक है, तो उसके क्या होते हैं, बहुत सारे रूट्स होते हैं, छोटे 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 बहुत सारे बहुत सारे नंबर ऑफ रूट्स होते हैं, तो वो क्या होता है, बहुत ही ताकतवर होता है, ठीक है, बी इन फोर्स होता है। अगर आप उसको क्या कर सकते हो, आप खींच के बाहर जल्दी आसानी से नहीं निकाल सकते क्योंकि उसके बहुत सारे छोटे छोटे रूट होते हैं, है ना। इन ग्रेट स्ट्रेंथ और नंबर्स, अगर नंबर्स बढ़ जाए फिर भी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, या फिर आपकी स्ट्रेंथ ही बहुत ज्यादा हो, ठीक है, तो आप क्या होंगे, ताकतवर होंगे, आप क्या होंगे, फोर्स में होंगे, बी इन फोर्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है be up in the air, मतलब क्या है, विचाराधीन होना, ठीक है। आप अगर वि-, अपने विचारों के अधीन हो गए, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं be up in the air. मतलब क्या है, व्हेन एन इमोशन और idea is on everyone's mind, ठीक है, जब कोई आइडिया हो या इमोशन हो वो सबके दिमाग पे छा जाए तो क्या होते हैं, लोग विचारों के अधीन हो जाते हैं, उन आइडिया के, उन बिलीफ्स के, उन इमोशन के अधीन हो जाते हैं, तो क्या बोलते हैं उसको, बी या अप इन द एयर, ठीक है। मतलब क्या है, आप हवे में हो, मतलब सा-, हवा में, कोई भी चीज हवा में मतलब सबके ऊपर है, ठीक है। हवा देख पा रहे होगे हर व्यक्ति के ऊपर होता है, ठीक है, हर व्यक्ति के पास अवेलेबल होता है। तो वैसे ही कोई आइडिया हो, कोई इमोशन हो, अगर सब किसी के माइंड में चला जाए तो उसको बोलते हैं be up in the air, ठीक है, under consideration still to be settled, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है बी इन रेड, ठीक है, मतलब क्या है, हानि में होना। आपने देखा होगा रेड जहां पे भी आता है डेंजर होता है या फिर घाटा होता है, ठीक है। तो बी इन रेड, आप लाल में कब रहोगे, ठीक है, अगर आपकी बैटरी डाउन हो जाती है तो क्या इंडिकेट करता है, रेड शो करता है कि बैटरी लो है, मतलब क्या है, आप घाटे में। तो वैसे ही अगर आप डेप्ट में चले जाओ, कर्ज में चले जाओ, लॉस हो जाए आपको, तो क्या होगा, आपकी जो बैंक बैलेंस होगी वो रेड शो करेगी, ठीक है। तो बी इन रेड मतलब क्या है, आप हानि में हो, ठीक है, टू बी इन लॉस और डेप्ट, ठीक है। देख पा रहे होंगे कैसे लाल का मतलब ये है कि आपको कोई भी चीज क्या कर दे, नीचे खींच दे, ठीक है। देख, देखते होंगे आप, कहीं भी देखते होंगे आप, अगर बैटरी वगैरह का देखते होंगे तो सबसे लोएस्ट में जो होता है वहां पे रेड कलर डिनोट होता है और सबसे ऊपर होता है वो ग्रीन कलर में होता है, ठीक है। रेड मतलब ही है कि आप क्या है, घाटे में हो, आपकी चीजें कम होती जा रही है, आप लॉस में जा रहे हो, ठीक है। तो बी इन रेड मतलब टू बी इन लॉस और डेप्ट। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है बी इन टू माइंड्स, ठीक है। अगर कोई भी चीज दो दिमाग के बीच में हो, मतलब क्या है, आप दुविधा में, आप सोच ही नहीं पा रहे हो क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, आप किस चीज में हो तो दुविधा में हो, ठीक है। तो यही होता है दुविधा में होना, unable to decide, to be undecided, ठीक है। और आप जा रहे थे, ठीक है, आपको दो पाथ मिला, ठीक है। एक बार मन कर रहा है कि नहीं मैं राइट जाऊं, एक बार मन कर रहा है लेफ्ट जाऊं, ठीक है। आप सोच ही नहीं पा रहे हो क्योंकि आप दो दिमाग में, लेफ्ट माइंड और राइट माइंड दोनों के वश में हो गए हो कि क्या करें, लेफ्ट जाएं या राइट जाएं, तो आप क्या हो गए, दुविधा में फंस गए हो, ठीक है, कंफ्यूजन में हो कि किधर जाएं, ठीक है, अनेबल टू डिसाइड, आप डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हो चीजें, ठीक है, वन वे और अनदर वे, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ओपन करते हैं, ऐसे की लेके जाते हैं और उसको क्या करते हैं, ओपन। तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा कि उसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू है तो मैं बता दूं इसमें से कोई डिजीज नहीं निकलता। इसमें से क्या निकलता है, तो हंड्रेड गोल्डन रूल्स निकलते हैं। किस चीज के, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ आता है, तो एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन करने में, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल तो डिस्कस कर नहीं सकते, अगर कर भी दिया तो क्लासेस बहुत लंबी हो जाएगी और आपके लिए चीजें हेक्टिक हो जाएगी कि आप उस पर बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओ, चीजों को रिमेंबर कर पाओ, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, अपने क्लास के साथ एक एक रूल डेली डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको रूल भी आसानी से समझ में आए, आप उस पर बेस्ट क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लो और आपको चीजें लंबे समय तक याद हो, ठीक है। तो अभी तक हमने नाउन, प्रोनाउन, वर्ब के बहुत सारे रूल्स कर लिए, चालीस रूल अभी तक कर लिए और अभी हम एडजेक्टिव के रूल्स कर रहे हैं, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है, फार्दर मीन्स मोर डिस्टेंट और एडवांस, ठीक है। और फर्दर मीन्स क्या होता है, एडिशनल, ठीक है। तो आपको याद रखना होगा कि फार्दर और फर्दर में क्या अंतर होता है। तो फार्दर मतलब होता है मोर डिस्टेंट, ठीक है। कोई भी चीज एडवांस हो या बहुत ही ज्यादा दूरी पे हो तो उसको फार्दर बोलते हैं। और फर्दर मतलब क्या होता है, एडिशनल, इसके बाद जो भी चीज आए, ठीक है, जो एडिशन में आए, इन एडिशन में, उसको फर्दर कहते हैं। तो आप दोनों वर्ड को यूज याद रखना कि कहाँ यूज करना है। फर्दर का यूज कहाँ करना है जब एडिशनल का सेंस हो, और फार्दर का यूज कहाँ करना है जब डिस्टेंट का सेंस हो, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं कि क्या कह रहा है। He insisted on farther improvement, ठीक है। तो उसने मुझे इंसिस्ट किया क्या, आगे के और इंप्रूवमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पे फार्दर नहीं होगा, दूर का इंप्रूवमेंट नहीं होता कोई भी चीज। आप डिस्टेंस में नहीं बता सकते इंप्रूवमेंट का कि दो किलोमीटर दूर जाके आप इंप्रूवमेंट करो अपने आप में, ठीक है। तो क्या होगा, आगे की चीजें आप इंप्रूवमेंट करो, ठीक है। आपने इस exam में अगर गलती की तो अगले exam में इंप्रूवमेंट करो, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे सही सही यूज, तो फर्दर होगा, ठीक है। तो करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, he insisted on further improvement expected, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका करेक्ट सेंस, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। आप इस पे बेस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि ये बहुत बार exam में ऐसे के जैसे ये है ना रूल वैसे ही पूछे जाते हैं और बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं और आप वहां पे फंस जाते हो, ठीक है। तो इस पे अच्छे से प्रैक्टिस करना और इसको ध्यान में रखना कि फर्दर कहाँ यूज होगा और फार्दर कहाँ यूज होगा, ठीक है। कॉमन सेंस वाली बात है, आप दोनों चीज को याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं vocab के, ठीक है। तो हम लोगों ने 2022 के सारे शिफ्ट डिस्कस कर लिए cgl के, तो अब देखना कि कैसे सारे शिफ्ट से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। आज हम बात करेंगे फोर्टीन जुलाई 2023 की शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। तो अब देखना कि बहुत सारे क्वेश्चन जो मैं करवा रखा हूँ अपने 40 क्लास में, वही सारे क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होंगे। इसलिए मैं कहता हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ध्यान दो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीट होते हैं। बहुत सारे मैंने आपको क्लास में करवाए हैं, बहुत सारे आपके रिपीट होंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको एंटोनिम्स बताना है अंडर का, ठीक है। चार ऑप्शन है, ओवर, सिंक, बिहाइंड, बीनीथ, ठीक है। बहुत ही इजी वर्ड है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो अंडर का जो सही एंटोनिम्स होगा वो क्या होगा, ओवर, ठीक है। अंडर बताने की जरूरत नहीं है, मुझे नहीं लगता कि अंडर की मीनिंग आपको बताने की जरूरत है, ठीक है। अंडर मतलब क्या होता है, बीनीथ बोल सकते हो, बिलो बोल सकते हो, ठीक है, नीचे, डाउन, बिलो, बीनीथ। तो बीनीथ भी इसका क्या हो जाएगा, सिनोनिम्स हो जाएगा। सिंक मतलब क्या होता है, डूबना, ठीक है। डूबना क्या बोल सकते हो, ड्रॉन, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, प्लंज। ये सब क्या होते हैं, सिनोनिम्स है किसके, डूबने के। बिहाइंड मतलब क्या होता है, पीछे, ठीक है। कोई भी चीज आपके पीछे हो तो उसको क्या बोलते हैं, बिहाइंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना सर्वाइल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, एरोगेंट, सीपिस, बिकरिंग, कनिंग। फटाफट आंसर करेंगे आप सभी लोग। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो सर्वाइल मतलब क्या होता है, चापलूस। सर्वाइल कौन होता है, चापलूस होता है, ठीक है। तो चापलूस होगा तो क्या होगा, स्नीकी होगा, ठीक है, इसको बोल सकते हो स्नीकी, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, फॉइंग, ठीक है, फॉनिंग, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। तो इसका जो एंटोनिम्स हो जाएगा, करेक्ट एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, एरोगेंट। एरोगेंट कौन होता है, अभिमानी, जिसको अभिमान हो, वो किसी की चापलूसी नहीं करेगा। मैं इसके सिनोनिम्स आपको प्रीवियस क्लास में बहुत बार बता चुका हूँ। क्या क्या होता है, हॉटी, कंसीटेड, प्राउड, ठीक है। सिपिस क्या होता है, ठीक है। सिप को आपने भेड़ को देखा होगा, तो भेड़ क्या होते हैं, दब्बू टाइप के होते हैं, ठीक है, एक दूसरे को बिना बात के फॉलो कर लेते हैं, तो क्या बोल सकते हो आप इसको, दब्बू बोलते हैं, तो इसको क्या बोल सकते हो, ब्रेनलेस, ठीक है। उनके पास दिमाग ही नहीं होता, एक सिप कहीं जाए पीछे पीछे भेड़ चाल में चले जाते हैं, तो उन्हीं को बोलते हैं सिपिस, ठीक है। और भेड़ चाल में जा रहे, जब दिमाग ही नहीं है तो क्या करेंगे, वो शर्माएंगे, तो शर्मीले नेचर के होते हैं, साई होते हैं, और क्या होंगे, मूर्ख भी होंगे, तो क्या हो जाएगा, सिली, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स, ठीक है। बिकरिंग मतलब क्या होता है, बिकरिंग मैं आपको प्रीवियस क्लास में करवा रखा हूँ, अगर आपको याद हो, ठीक है, तो आप वेल एंड गुड, और नहीं याद है तो मैं बता दूं क्या होता है, कलह, ठीक है। वहां पे भी मैं आपको बताया था कि बिकरिंग मतलब क्या होता है, कलह, ठीक है। कलह कब मचेगा, जब डिस्प्यूट हो जाएगा, ठीक है।
डिस्प्यूट कब होगा? जब आप क्या करोगे, एक दूसरे से फाइट कर लोगे, ठीक है। तो फाइट भी इसके क्या हो जाएंगे सिनोनिम, और क्या हो जाएगा रैंगल, ठीक है। मैं वहां पे आपको बता रखा हूँ प्रीवियस क्लास में, रैंगल भी होगा। कनिंग किसको बोलते हैं? कनिंग बोल सकते हैं आप धूर्त या चालाक जो होता है, क्लेवर, ठीक है। और कोई पर्सन क्या है, क्लेवर है, ठीक है, तो उसको क्या बोल सकते हो, धूर्त है, चालाक है, ठीक है। और क्या बताया था आपको, स्लिक बताया था, और क्या बताया था, रोग बताया था, ठीक है। बताया इसके क्या हो जाएंगे, क्लेवर, रोग, ठीक है, आर ओ जी यू रोग वाले होंगे, ठीक है। आई होप आपको चीज क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, ठीक है। अ थिंग फिट टू ईट, ठीक है, बहुत ईजी है। एलिजिबल, डाइजेस्टेबल, क्यूरेबल, ईडेबल, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे, ये बहुत ईजी है, मैं आपको करवा रखा हूँ। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ईडेबल। जो खाने के योग्य होता है उसको क्या बोलते हैं, ईडेबल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, लिली लिवर्ड। चार ऑप्शन है, brave, comical, not brave, naughty, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर ही दिया होगा, ठीक है। तो इस ईडियम का मतलब होगा लिली लिवर्ड का मतलब क्या होगा, नॉट ब्रेव, ठीक है। लिली का लीवर देखो बहुत छोटा होता है, तो छोटा हृदय है, लीवर है, उसका मतलब क्या हुआ, बहादुर नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताने किसका, जेलस का। ये मैं करवा रखा हूं प्रीवियस क्लास में। इंथुजियास्टिक, डिटैच, एपैथेटिक, इंडिफरेंट, सारे वर्ड मैं करवा रखा हूं प्रीवियस क्लास में, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब बताया हूं। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही सिनोनिम्स बता दिया होगा। तो जीलस मतलब क्या होता है, इंथुजियास्टिक मतलब क्या है, उत्साही, ठीक है। और क्या बताया था, आर्डेंट, ठीक है, आर्डेंट बताया था। और क्या बताया था, कीन बताया था, ठीक है। डिटैच्ड मतलब क्या होता है, अलग अलग करना, ठीक है। इसको बोल सकते हो अलग करते हैं तो क्या कहते हैं, सेपरेट करते हैं, आइसोलेट करते हैं, ठीक है, आइसोलेटेड, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं, डिस्टिंक्ट, ठीक है। अगर अलग अलग कर रहे हैं, डिस्टिंक्ट कर रहे हैं, ठीक है, डिस्टिंक्ट। चलिए एपैथेटिक मतलब आपको मैं बताया था उदासीन होता है, ठीक है। अब क्या बोल सकते हो आप इसको, फ्रिजिड, उदासीन है तो क्या होगा, फ्रिजिड होगा, ठीक है। और क्या होगा, इनडिफरेंट होगा, ठीक है, इनडिफरेंट। और क्या होगा, नॉस्टैल्जिक होगा, ठीक है, उदास है तो क्या होगा, नॉस्टैल्जिक होगा। इनडिफरेंट क्या हो जाएंगे, इसी के सिनोनिम्स हो जाएंगे, किसके, अपैथेटिक के, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई हो। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपको सिनोनिम्स बताना है फीबल का। आज का सबसे इजी वर्ड है, ठीक है, अनहीडफुल, स्ट्रॉन्ग, वीक, बेनफुल। फटाफट आंसर करेंगे, दो से तीन सेकंड काफी था आपके लिए। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो फीबल मतलब क्या होता है, वीक, कमजोर, फ्रेल, ठीक है। ये सब मैं आपको करवा रखा हूँ, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कि आपको ये सब, अ, करवाने की जरूरत है, क्योंकि ये सब मैं पहले भी करवा रखा हूँ। फीबल का मतलब क्या होगा, वीक, ठीक है। अनहीडफुल मतलब क्या होता है, ठीक है, असावधान, ठीक है। हीड मतलब क्या होता है, पे अटेंशन, जो अटेंशन ही पे नहीं करे तो क्या होगा, केयरलेस होगा, ठीक है, लैक्स होगा, इनअटेंटिव होगा, ठीक है, लैक्स, केयरलेस, इनअटेंटिव, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। स्ट्रॉन्ग क्या होता है, जो मजबूत हो, फर्म हो, ठीक हो, फर्म, स्ट्रॉन्ग, स्टेबल, ये सब हो जाएंगे, ठीक है। वीक आपको पता ही, फीबल कमजोर, ठीक है, पेल, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो पेल, फेंट, ठीक है, कमजोर है तो क्या हो जाएगा, पेल, फीका होगा, फेंट होगा, ठीक है। बेनफुल मतलब क्या होता है, श्रापग्रस्त, ये भी मैं आपको प्रीवियस क्लास में करवा रखा हूँ, बेनफुल श्रापग्रस्त, ठीक है, आपको बताया था वहां पे डायमंड, ठीक है, और क्या बताया था, क्रस, ठीक है, क्या बताया था, एक कर्स, ठीक है, कर्स होता है ना, वही एकर्स्ड होता है, ठीक है, मतलब क्या है, श्रापग्रस्त है, ठीक है, कर्स्ड भी बोल सकते हो आप, डायमंड बोल सकते हो, एकर्स्ड बोल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, tied herself up in knot, ठीक है, मैं सारे ऑप्शन पढ़ देता हूँ एक बार, फिर मैं आपको टाइम दूंगा। Be force to explain your action and probably punish, ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट था। सेकेंड है become very confuse when you are trying to explain something. Third है make no progress in an argument और डिस्कशन। फोर्थ है वॉन्ट मॉडिफाई एन ओपिनियन और agree to even small change that another person wants, ठीक है। आपका टाइम शुरू होता है, आप दस सेकेंड मिलेंगे, फटाफट आंसर करिएगा, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है, ठीक है, इस ईडियम का जो सही आंसर है वो है option number two, become very confuse, ठीक है। टाइड हरसेल्फ इन नॉट मतलब क्या है, become very confuse when you are trying to explain something, ठीक है। जब आप कोई भी चीज बताने की कोशिश कर रहे हो तो आप बार बार कंफ्यूज हो रहा है, मतलब क्या है कि अपने आप को नॉट में गांठ से बांध दे रहे हो, ठीक है, आपका प्रॉब्लम गांठ से बना, मतलब आप उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, कंफ्यूज हो जा रहे हो, ट्राई एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो ढंग से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको होमोनिम्स बताना है, ठीक है। होमोनिम्स इस बार पूछा गया था, ठीक है। तो होमोनिम्स क्या होते हैं, सेम वर्ड होते हैं, ठीक है, जिनके प्रोनाउंसिएशन लगभग सेम लगे, ठीक है, जिनके आ, आपको सेंस सेम लगते हैं, जैसे कि सेंस है, सेंस है, ठीक है, तो इनके उच्चारण एक जैसे हो रहे हैं, ठीक है, सेंट सेंस है, ठीक है, स्पेलिंग अलग है लेकिन उच्चारण एक जैसे होते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है the hunter dogs follow the hyenas, ठीक है, और इसके लिए क्या आएगा, सेंस, सेंट, सेंस, सेंस, ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका क्या होगा, सेंट, ठीक है, उसकी सुगंध फॉलो की थी हंटर डॉग ने, क्या किया, उसके सुगंध फॉलो किया, ठीक है, उसके सेंस नहीं फॉलो किया, ठीक है ना, सेंस मतलब ये पैसों के लिए होता है, ठीक है, तो क्या फॉलो किया, उनकी सुगंध, सेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको होमवर्क बताना है, होमवर्क में ओ डब्ल्यू एस बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, द साउंड ऑफ क्रो क्या कहलाता है, ठीक है। अब देख पा रहे हैं कौवे की आवाज को क्या कहते हैं। तो कब से कब तक करना है, फाइव थर्टी पी एम से लेके टेन पी एम सेम डे, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दे, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक लेवल से कम से कम समय में, और english grammar के रूल्स भी डिस्कस करने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डिस्कस करने हैं, तो उन्हें जरूर से जरूर आप शेयर करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।